हे गाइस, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने laptop में जो है आप screenshot कैसे ले सकते हो। इसके दो मेथड बताएंगे, बहुत ही इजी मेथड बताएंगे और जो है कोई थर्ड पार्टी जो है एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए भी हम जो है इस वीडियो में आपको नहीं बताएंगे। ये प्री बिल्ड आपके laptop में जो है आपके विंडोज़ में दिया हुआ रहता है। तो चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप जो है वो दो बेस्ट मेथड कौन सा है कि आप screenshot आप laptop में कैसे ले सकते हो। तो हे गाइस, उससे पहले मैं हूं सालू और आप देख रहे हो think little more और इस चैनल पे हमेशा इसी तरह के वीडियोज आती रहती है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। तो अगर आप इस तरह के वीडियोस देखना पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जो है वो ज़रूर ऑन कर लेना ताकि आपको हमेशा इस तरह के वीडियो जो है मिलती रहे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं वो दो बेस्ट मेथड कौन सा है जिसके तहत जो है आप laptop में जो है screenshot ले सकते हो। इसके लिए आपको किसी थर्ड पार्टी टूल की जो है वो एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है।
तो दोस्तों पहला तरीका है screenshot लेने का, वो आपको क्या करना है, आपको जो है वो कीज से जो है कीबोर्ड से जो है आप पहला screenshot ले सकते हो। पहला जो तरीका है तो उसमें आपको क्या करना है, विंडोज़ आपको प्रेस करके रखना है और यहाँ पे साथ में आपको जो है प्रिंट स्क्रीन का जो आ, बटन है उस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो है आप अपने विंडोज़ में screenshot ले पाओगे। ये जो है shortcut कीज़ है screenshot लेने का अपने laptop में। चलिए हम आपको जो है ये करके भी दिखाते हैं कि आप किस तरह से जो है वो कर सकते हो।
तो चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं कि आप कीबोर्ड से जो है आप अपने laptop के कीबोर्ड से जस्ट जो है बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के आप जो है screenshot कैसे ले सकते हो। तो आपको जो है आपको क्या करना है, आपको विंडोज़ प्रेस कर किए रहना है और इसके बाद आपको जो है प्रिंट स्क्रीन जो है वो क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आप screenshot ले लोगे। चलिए इसको हम देख लेते हैं, अभी हमने करके दिखाया आपको। और ये आप जो है screenshot फाइल में यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो screenshot है वो कैप्चर हो चुका है। ओके, अब हम चलिए दूसरा तरीका आपको दिखाते हैं कि आप दूसरे तरीके से कैसे आप जो है screenshot ले सकते हो। तो दूसरे तरीके के लिए आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आपको विंडोज़ में आना है। विंडोज़ आपका सेवन हो सकता है, एट हो सकता है, नाइन, टेन, इलेवन कोई भी हो, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या सर्च करना है, आपको snipping tool सर्च करना है। ये प्री बिल्ड जो है हमारे laptop में या फिर computer में जो है होता है। तो यहाँ पे हम सिंपली snipping tool यहाँ पे आ, लिख दिए और यहाँ पे हमारा जो है snipping tool जो है ये आ चुका है। अभी यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा है विंडोज़ की, विंडोज़ की यहाँ पे हमको और प्लस शिफ्ट प्लस एस करना है और इसके बाद जो है हम screenshot जो है वो ले पाएंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ से आप देख सकते हो कि आप यहाँ से रेक्टेंगुलर मोड, विंडोज़ मोड या फिर जो है आप फुल स्क्रीन या फिर आप फ्री फॉर्म मोड भी आप ले सकते हो। ओके, तो चलिए हम जो है सिंपली आपको विंडोज फुल स्क्रीन का जो है फुल स्क्रीन का हम आपको स्क्रीनशॉट लेके दिखाते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको जो है विंडो की और शिफ्ट की एक साथ प्रेस किए रहना है और इसके बाद आपको एस आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो विंडोज़ और शिफ्ट हमने क्लिक किया और साथ में हम एस यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जितना भी आपको कैप्चर करना है आप सिंपली फुल स्क्रीन मोड पे हम जो है वो क्लिक कर दिए। अब देखिए हमारा दूसरा स्क्रीनशॉट भी दूसरे मेथड से हम ले हमने ले लिया है। इसको देखने के लिए भी हम यहाँ पे आ सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमने कि दूसरा स्क्रीनशॉट भी हमने सक्सेसफुली जो है वो ले लिया है। चलिए हम आपको जो है अच्छे से कुछ दिखा देते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो जैसा कि कि यहाँ पे हमने दूसरा स्क्रीनशॉट भी जो है वो ले लिया है। तो हमने पहला तरीका आपको बताया कीबोर्ड के ज़रिए आप कर सकते हो, और यहाँ पे हमने दो स्क्रीनशॉट लिए हैं, एक कीबोर्ड के ज़रिए और दूसरा जो है snipping tool के ज़रिए। और snipping tool जो है आपको प्री बिल्ड जो है आपको मिल जाता है आपके laptop में, ठीक है। आप सिंपली snipping tool सर्च करने के लिए मैंने जैसे कि आपको बताया यहाँ पे आपको snipping tool आपको सर्च कर देना है, ठीक है। और इसके बाद जो है आप ले पाओगे snipping tool के सहायता से, या फिर आप जो है कीबोर्ड्स जो कीबोर्ड के जो है आप जो है कीबोर्ड बटन भी यूज़ कर सकते हो स्क्रीनशॉट के लिए। तो ये दो मेथड जो मुझे लगता है कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इसमें किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं होती, तो that's why I will recommend you.
तो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रही होगी और अब आप क्लियर हो कि आप अपने laptop में विंडोज़ में जो स्क्रीनशॉट कैसे ले सकते हो बिना किसी थर्ड पार्टी टूल के। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इस तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।